दीपवली के मौखे पर सुप्रीम कोट के द्वारा पठाके बेचे जाने और छोड़ने पर पतीबंद लगाया गया था लेकिन इसके बावजूद भी लोगों ने जमकर आतिश बाजी की लोगों ने देर रात तक पठाकों को छोड़ा और दीपवली मनाई जिससे दिल्ली, NCR और पश्चिमी उत्रप्रदेश में जबरदस्त वायू प्रदूशन हुआ, मेरच में कई स्थानों पर देर राते AQI लेवल 500 के पार चला गया, आत शुक्रवार को सुभा जिले का AQI लेवल 390 था, जबकि गाजियाबाद का AQI लेवल 394 पर पहुँच गया था, रात चला जाए तो इसका मतलब सांस की बीमारी वालों के लिए ये बेहत खतरनाक होता है, कोरोना काल में ये और भी ज्यादा डराने वाला था, मेरट ही नहीं, दिल्ली और पूरे NCR की ही ऐसी ही इस्तिती थी, नौईजा, गाजियाबाद और गुरुग्राम हर तरफ राद भर खूब पठाके चलाए गए और पूरा इलाका धूँआ धूआ हो गया, लोगों ने खुले आम NGT के नियमों की धज्या उड़ाई, प्रतिबंद के बावजूद भी देर राद तक लोगों ने पठाके चलाए है, पठाके छोड़ने की वज़े से कई इलाकों का एयर क्वालिटी इंडेक्स घात की स्थर पर पहुँच रहा है, मेरक, गाजियाबाद, नॉइटा, हापर, बुलन शोहर, आदी जिलो में खुले आम पठाके जलाए गए हैं, देर राद तक लगाता आतिशबाजी होती रही, जिसकी वज़े से सरकों पठाके का कच्रा भी देखा गया, वातवरन में पठाकों की वज़े से चारों तरफ धुआ ही छाया रहा, रात में तो एक बारगी गाजियाबाद का AQI लाविल चार सो पच्रास से भी उपर पहुँच गया था, हाला कि NGT ने भी पठाकों के बेचने और जलाने पसक्ती की थी, बावजूद इसके भी जमकर आतिशबाजी होई, NGT ने नियम तोड़ने वालों पर एक लाख रुपए तक के जुर्माने का भी प्राभधान किया था, लेकिन दिपवली पर पश्चिम बासियों और NCR की लोगों ने नियमों को ताक पर रखकर जमकर पठाके जलाए।